आज की बड़ी खबर के साथ दरअसल दून में निकाय चुनाव को लेकर सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। निकाय चुनाव में भगवा बुलंद करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत आज खुद मोर्चे पर उतरेंगे। पार्टी ने प्रदेश भाजपा कार्यालय में एक बैठक बुलाई है, जिसमें दून नगर निगम के पूर्व पार्षदों और पार्षद पद के उम्मीदवारों को बुलाया गया है और इस बैठक में मुख्यमंत्री पार्टी नेताओं से एकजुटता और पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ने का आह्वान करेंगे। बहरहाल पार्टी नेतृत्व दून नगर निगम के चुनाव को लेकर बहुत ज्यादा ही गंभीर नजर आ रही है और इस बैठक में प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट, प्रदेश महामंत्री संगठन संजय कुमार, प्रदेश महामंत्री नरेश बंसल समेत सभी प्रमुख पदाधिकारी, पार्टी विधायक और वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। बैठक में 100 वार्डों में उतारे गए सभी प्रत्याशियों को बुलाया गया है। उनके अलावा पिछले चुनाव में निर्वाचित हुए पार्षदों को भी आमंत्रित किया गया है। तो बीजेपी मुख्यालय में शाम पाँच बजे ये बैठक होगी। बैठक में सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत और कई मंत्री इस बीच मौजूद रहेंगे। आपको बता दें तो दून नगर निगम के चुनाव में भगवा बुलंद करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत आज खुद मोर्चे पर उतरेंगे, शिरकत करेंगे। प्रदेश भाजपा कार्यालय में एक बैठक बुलाई गई है, जिसमें दून नगर निगम के सभी पूर्व पार्षद और पार्षद पद के उम्मीदवारों को बुलाया गया है। इस बैठक में बैठक में मुख्यमंत्री पार्टी नेताओं से एकजुटता और पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ने का आह्वान करेंगे। इस बैठक के दौरान आपको बता दें कि देहरादून नगर निगम पर पिछले 10 साल से भाजपा का ही कब्जा है और इस बार भी उसके सामने निगम की सत्ता पर कब्जा बनाए रखने की चुनौती एक महत्वपूर्ण चुनौती सामने आ रही है और इस चुनौती के साथ ही मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की प्रतिष्ठा भी जुड़ी हुई नजर आ रही है, जिसके चलते आज इस बैठक में शिरकत करने के लिए पहुँच रहे हैं मेयर पद के उम्मीदवार सुनील उनियाल गामा को उनकी पसंद माना जा रहा है। फिलहाल आपको बता दें, लिहाजा सियासी हलकों में ये चर्चा अब आम है।